Tik Tok Ek Aisa platform जिस पर लोग तरह-तरह की वीडियो बनाकर डालते हैं और उन्हें काफ़ी सारे लाइक्स और कमेंट मिलते हैं, जिसे देखकर वो खुश होते हैं। कुछ लोग तो टिकटॉक पर ऐसे फेमस हो गए हैं जैसे कोई बॉलीवुड के सेलिब्रिटी हो। ऐसे ही एक Tiktok Star जिसका नाम फैज़ल है, उसने Premi dwara mahilaon per यानी कि ex-boyfriend द्वारा गर्लफ्रेंड पर Acid Attack को बढ़ावा देने जैसी एक वीडियो डालकर बवाल खड़ा कर दिया है। इस Tiktok Star Faizal का दावा है कि सोशल मीडिया साइट टिकटॉक पर उसके 13.4 मिलियन फॉलोअर्स हैं। जब इस तरह की टिकटॉक बनाकर फैज़ल ने शेयर की तो मुंबई के आशुतोष दुबे ने शिकायत दर्ज कराई। ट्विटर पर इंटरप्रीट सेफ्रॉन नाम के यूज़र ने ये वीडियो शेयर किया है, तभी से ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इस विवादास्पद टिकटॉक वीडियो में ये कहते हुए सुना जा सकता है कि उसने तुम्हें छोड़ दिया जिसके लिए तुमने मुझे छोड़ा। इसका सीधा सा मतलब यह है कि क्या वो आदमी जिसके लिए तुमने मुझे छोड़ा उसने तुम्हें छोड़ दिया है। इस डायलॉग के बाद Acid Attack हमले के एक सीन को दिखाया गया है जिसमें पीड़िता का चेहरा Acid Attack के निशान से ढका हुआ दिखाई दे रहा है। सोशल मीडिया पर इस तरह की वीडियो बनाकर वायरल करना अपराधों को बढ़ावा देना है। अगर राष्ट्रीय अपराध ब्यूरो की माने तो 2014 से 2018 के बीच एसिड हमले के 1483 लोग शिकार हुए। 2018 में ट्रायल के लिए लिए गए 523 मामलों में से केवल 19 मामलों में ही सज़ा सफल रही और उसके बाद सोशल मीडिया पर इस तरह खोए हुए प्यार से बदला लेने के तौर पर Acid Attack कर देना, ये किसी के वास्तविक जीवन में खोए हुए प्यार के लिए उकसाने जैसा है। ऐसे वीडियो से इंसान के मन में ये सब करने की बातें आ सकती है। टिकटॉक सिर्फ लोगों के मनोरंजन के लिए है, लेकिन कुछ असामाजिक तत्व ऐसे होते हैं जो कई मौक़ों पर इन मनोरंजन की चीज़ का गलत उपयोग करते हैं और गलत तरह के मैसेज फॉरवर्ड करते हैं। हाल ही में कोरोना वायरस के प्रकोप के बीच भी टिकटॉक पर कई मुस्लिम कलाकारों ने इस्लामिक उपदेशों की आड़ में लोगों को सामाजिक दूरी के दिशा निर्देशों को प्रवाहित करने के लिए प्रोत्साहित करते हुए देखा गया। एक ऐसा वीडियो भी सामने आया था जिसमें ये कहते हुए देखा जा रहा था कि आप आज पारंपरिक इस्लामिक रिवाज को छोड़ देंगे क्योंकि आपको मृत्यु का डर है। हम मुसलमान हैं इसलिए हम मरने से नहीं डरते। इस तरह के और भी कई वीडियो सोशल मीडिया पर फैलाए जा रहे हैं और हाल ही में इस तरह से अपने खोए हुए प्यार पर Acid Attack कर देने का वीडियो झकझोर देने वाला है। भला कोई किसी पर इस तरह की हरकत कैसे कर सकता है। जब भाजपा के नेता राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष रेखा शर्मा के पास पहुंचे तब उन्होंने आश्वासन दिया कि इस तरह की वीडियो से जो खतरनाक मानसिकता फैलाई जा रही है उस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी और इस पर टिकटॉक पर भी सवाल उठाया जाएगा।
बहरहाल आपसे बस इतना कहेंगे कि ये सब मनोरंजन की चीज़ें हैं, इन्हें मनोरंजन का ही रहने दीजिए। ऐसी कोई भी वीडियो ना बनाएं, ना ही किसी और की इस तरह की वीडियो शेयर करें जो आपके और दूसरों के साथ ही समाज के लिए बुरा संदेश दें। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.